Good morning first class. आज आपका सब्जेक्ट रहेगा मैथ्स का, डेट है 16 फरवरी 2021। आज हम पढ़ेंगे ASCENDING ORDER। ASCENDING ORDER क्या होता है इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूं। जो क्रम छोटे से बड़े की तरफ को जाए उसको आप ASCENDING ORDER कहेंगे, यानी कि सबसे छोटा नंबर जो होगा वो पहले लिखेंगे और सबसे बड़ा नंबर होगा वो लास्ट में लिखेंगे। ठीक है, सबसे पहले छोटा नंबर, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा। ये जो क्रम होता है इसको आप कहेंगे ASCENDING ORDER, यानी कि छोटे से बड़ा, उसको आप कहेंगे ASCENDING ORDER। इसी पे आपके पाँच सवाल दिए गए हैं, एक सवाल आपको करके दिखाया भी गया है, वो मैं आपको अभी समझा देता हूँ। बाकी के सारे सवाल आपको ऐसे ही करने हैं। ठीक है बेटा, पहला वाला देखिए, ये वाला सवाल seventeen comma twelve comma seventy seven comma fifty six. तो जब ऐसा सवाल आएगा और आपको लिखा जाएगा arrange the following in ASCENDING ORDER, यानी कि छोटे, छोटा नंबर सबसे पहले लिखो और सबसे बड़ा नंबर सबसे एंड में लिखो। तो आपको मालूम होना चाहिए सबसे पहले क्या आता है वही सबसे छोटा होगा। तो सेवनटीन, ट्वेल्व, सेवेंटी सेवन और फिफ्टी सिक्स में सबसे पहले क्या आता है, सबसे छोटा क्या है, वही होगा ना सबसे छोटा। सबसे पहले ट्वेल्व आता है तो आप यहाँ पे ट्वेल्व लिख देंगे क्योंकि ASCENDING ORDER में लिखना है। ट्वेल्व हो गया सबसे छोटा इनमें। उसके बाद क्या हो गया, सेवनटीन सबसे छोटा हो गया इसमें, ट्वेल्व के बाद सेवनटीन आता है। फिर क्या आता है, फिफ्टी सिक्स आता है, फिर उसके बाद सेवेंटी सेवन आता है। तो ये आपका ऐसे लिखा हुआ था, लेकिन ASCENDING ORDER में लिखेंगे तो आपको पहले ट्वेल्व, फिर सेवनटीन, फिर फिफ्टी सिक्स, फिर सेवेंटी सेवन आ गया, यानी कि छोटे से बड़े के क्रम में आपने ये नंबर को लगा दिया है। तो ये हो गया आपका ASCENDING ORDER। इसी तरीके से आपको ये वाला भी करना है और ये तीनों भी ऐसे ही करने हैं। ठीक है बेटा, यही आपका आज का काम है, आपको अपनी कॉपी में अच्छी हैंड राइटिंग में करना है। मिलता हूँ आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.